कोई भी इंसान कोई भी मुकाम हासिल कर ले, लेकिन अपने माता-पिता, अपने परिवार, अपनी मिट्टी से बहुत दूर नहीं हो सकता है। जो बचपन का जो पटना था और आज के पटना में बहुत परिवर्तन आया है।
Jehanabad भी बदला है।
Jehanabad भी बदला है, Jehanabad हर तरीके से बदला है। अगर सुखी हैं लेकिन आपके अपने लोग दुखी हैं तो आप वैसा सुख नहीं एंजॉय कर सकते हैं। और आपको सुखी रहने के लिए ज़रूरत इस बात की है कि आपके जो अपने लोग हों वो भी सुखी रहें। पर Jehanabad में बहुत सारे स्कूलों में बच्चों के साथ इंटरेक्ट किए और हमने महसूस किया कि बच्चे और ख़ासकर हमारी बच्चियाँ समाज के प्रति बहुत जागरूक हैं, अपने करियर के प्रति बहुत जागरूक हैं और अपने आप को किसी से भी कम नहीं समझती हैं।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बड़ा आदमी बनना, बड़े पद को प्राप्त करना और ज़मीन से जुड़े रहना, इन तीनों ही चीज़ों में काफ़ी अंतर है, काफ़ी विभिन्नता है। बड़ा आदमी आप बन सकते हैं, आप बहुत बड़े पद को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन हाँ, ज़मीन से जुड़े रहना, अपने समाज को, अपने गांव को याद रखना, भले ही आप कितने दूर क्यों ना हो। हम ये सब आज इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलाने जा रहे हैं, वरिष्ठ आईपीएस हैं, देश के काफ़ी लोकप्रिय आईपीएस हैं, तमिलनाडु कैडर के हैं, लेकिन हैं वो बिहार के। करुणा सागर जी हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका Live Cities पर। लंबे समय के बाद आपका बिहार आना हुआ है, खास करके पटना आना हुआ है।
हाँ, धन्यवाद आलोक जी।
लगता है जिस तरीके से आप फिलहाल डायरेक्टर हैं बीपीआरडी में, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर वो आता है। आप पहले तमिलनाडु में भी डीजीपी रैंक के रहे, फिर उसके बाद फिर आपकी पोस्टिंग Delhi हो गई। लंबा एक कैसे कैसे सफ़र रहा आपका। 1981 बैच के आप आईपीएस हैं, लेकिन आईपीएस बनना, कठिनाइयों को सुलझाना, अपने ग्राउंड पर डटे रहना और अपने गांव को जहां आप रहे हैं, देखिए करुणा सागर जी बिहार के रहने वाले हैं, उन सबको साथ लेके चलना काफ़ी बड़ा एक फ़र्क होता है।
जी आ, कोई भी इंसान कोई भी मुकाम हासिल कर ले, लेकिन अपने माता-पिता, अपने परिवार, अपनी मिट्टी से बहुत दूर नहीं हो सकता है। और Jehanabad अरवल की भूमि हमारी मातृभूमि, कर्म भूमि है और हमेशा उसकी जो एक पकड़ है वो हम पर बनी रहती है। और जब भी मौका मिलता है तो मैं छुट्टियां विदेश में बनाने के बजाय या किसी टूरिस्ट प्लेस में मनाने के बजाय हम कोशिश करते हैं कि अपने लोगों के बीच वो समय बिताएं, उनसे मिलें जुलें, उनके सुख दुख का हाल लें।
नहीं करुणा सागर जी, क्या आप विदेशों में घूम तो चुके होंगे,
हाँ, हम विदेशों में घूमे हैं कि
लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं कि आप विदेश जाने के बजाय Jehanabad आना पसंद करते हैं, बिहार आना पसंद करते हैं।
जी बिल्कुल सही बात है।
सही बात है।
जी।
लगता नहीं है जब आप ग्राउंड पर होते होंगे, आप आईपीएस हैं, काम करते होंगे, शुरू से आपने काफ़ी कठिनाइयाँ देखी होंगी, लेकिन फिर भी आप जब तमिलनाडु में थे, वहाँ काम कर रहे हैं, वहाँ की भाषा अलग है, बिहार की भाषा अलग है, फिर भी जब गांव के लोग आपको याद करते होंगे, किसी कठिनाई को बताते होंगे, फ़ोन करते होंगे, तो उनकी मदद करने के लिए आपका मतलब मन करता होगा कि हाँ मैं आऊँ।
हाँ, देखिए, कोई भी कहीं भी हो, लेकिन जब अपने लोगों को आपकी ज़रूरत पड़ती है तो आप कभी उससे दूर नहीं हो सकते हैं। और जब भी हमें Jehanabad अरवल के लोग याद करते हैं, चाहे वो किसी तरह की प्राकृतिक आपदा हो या कोरोना महामारी जैसा क्षण हो या कहीं आगजनी हो जाए या कोई और किसी भी मुश्किल में हो, तो वहाँ के लोग आ, मुझे फ़ोन करते हैं, मुझसे मदद की गुहार लगाते हैं और मैं इस मदद करने को हमेशा तत्पर रहता हूँ।
नहीं, बहुत सारे लोग हमने ऐसे देखे हैं कि ठीक है बड़ा पद पा लिया, हमने अभी शुरू में कहा कि बड़ा पद पाना, बड़ा आदमी बनना और मिट्टी से जुड़े रहना, इन तीनों में काफ़ी विभिन्नता है, काफ़ी समानता नहीं है। तो लगता है कि मतलब आप सह नहीं पाते हैं, आप जब जान जाते हैं कि हाँ वो दुख में है, पीड़ा में है, तो आपका एक माइंड जो है वो डाइवर्ट होता है, यहाँ आता है, भले आप तमिलनाडु में हो।
दे, देखिए, आप कहीं भी अगर सुखी हैं लेकिन आपके अपने लोग दुखी हैं तो आप वैसा सुख नहीं एंजॉय कर सकते हैं। और आपको सुखी रहने के लिए ज़रूरत इस बात की है कि आपके जो अपने लोग हों वो भी सुखी रहें, और यही मैं कोशिश करता हूँ कि अपने लोगों का सुख दुख बांटता रहूँ।
नहीं, हमने तो जाना है, ये बात हम जानते भी हैं कि जब कोरोना काल था आपने खुद से कई सारी सामग्रियों को बंटवाया, लोगों में राशन भी बंटवाया, समाज सेवा आप करते रहते हैं। मतलब लगता है कि हाँ आपके घर में बस चूल्हा जल जाए उतना काफ़ी है, बाकी सारा पैसा समाज के काम आए तो चलेगा।
जी, हम अपना भी पैसा लगाते हैं और कुछ लंबे दोस्तों की एक फेहरिस्त है जो लाइक माइंडेड लोग हैं और मुझे इस तरह के कार्यों में सपोर्ट करते हैं। जब यहाँ से किसी चीज़ की ज़रूरत होती है और लोग बताते हैं तो फिर हम उसको मुहैया करवाने की कोशिश अपने दोस्तों के साथ मिलकर करते हैं।
मुझे लगता है कि गांव अभी जाते हैं, अभी आप अपने गांव होके आए हैं, फिर अब आप वापस Delhi जाएंगे, तो लगता है कि पुराने दोस्तों से मिलते होंगे तो वही पुरानी याद ताज़ा होती होगी।
जी। बिल्कुल होती है और वो जो पहले के बिताए क्षण होते हैं वो बहुत ही ख़ास होते हैं और हर आदमी उसको बहुत एंजॉय करता है।
अंतिम सवाल आपसे लेंगे कि 1991 बैच में आप आईपीएस हो गए, आप उस वक्त से आपका फिर ताल्लुकात जो है वो थोड़ा कम हुआ, आप मतलब बिछड़ गए यहाँ से, फिर आते रहे घूमने के लिए परिवार के साथ। तब का बिहार और अब का बिहार कितना बदला लग रहा है?
देखिए, हम 1981 में बिहार से चले गए थे Delhi पढ़ाई करने, जी पढ़ाई करने चले गए थे और वहीं से Delhi यूनिवर्सिटी से पढ़ाई किए और उसके बाद सर्विस में चले गए।
इक्यासी में ही चले गए थे जी।
तो मेरा जो बचपन बीता है यहाँ पर, बीच बीच में हम आते रहे हैं, लेकिन जो बचपन का जो पटना था और आज के पटना में बहुत परिवर्तन आया है।
Jehanabad भी बदला है,
Jehanabad भी बदला है, Jehanabad हर तरीके से बदला है। आज जो आधुनिकीकरण हुआ है और ख़ासकर जो महिलाओं का और बच्चों का सशक्तिकरण हुआ है, जो उनका इंफॉर्मेशन लेवल बहुत बड़ा है और उनका समाज के प्रति उनकी जागरूकता बहुत बड़ी है।
मुझे लगता है कि हाँ, अब अवेयरनेस आया है लोगों में, और जो कहते हैं पहले थोड़ा माहौल बिगड़ा था या शाम को लोग नहीं निकलते थे, वो तस्वीर बदली है।
बिल्कुल बदल गई हैं और आज लोग आराम से कहीं भी आते जाते हैं। आप जब बाहर निकलते हैं तो देखते हैं कि लड़कियां एक लंबी कतार में साइकिल पर अपने स्कूल जा रही हैं या स्कूल से घर आ रही हैं। और हम इस बार Jehanabad में बहुत सारे स्कूलों में बच्चों के साथ इंटरेक्ट किए और हमने महसूस किया कि बच्चे और ख़ासकर हमारी बच्चियां समाज के प्रति बहुत जागरूक हैं, अपने करियर के प्रति बहुत जागरूक हैं और अपने आप को किसी से भी कम नहीं समझती हैं।
जाते जाते यह वादा करके जा रहे हैं करुणा सागर जी कि जब भी बुलावा आएगा, ज़रूरत पड़ेगी मिट्टी को, आप ज़रूर आएंगे कभी भी।
हम हमेशा करते आए हैं और हमेशा ऐसा ही करते रहेंगे।
मतलब अगर वहाँ भी संघर्ष करना पड़ा, वहाँ भी काम रहा तो, लेकिन आपका संदेशा यहाँ तक आएगा, आपका मदद यहाँ तक पहुँचेगा।
बिल्कुल होता है, कई बार होता है कि हम खुद नहीं आते हैं लेकिन मदद की सामग्री पहुंच जाती है, अक्सर ऐसा ही होता है।
देखिए, मैंने इसलिए शुरू में कह दिया था कि बड़ा पद पाना, प्रतिष्ठित व्यक्ति होना, समाज का एक आइकॉन होना, जैसे कि करुणा सागर जी हैं, वरिष्ठ आईपीएस हैं, मतलब जान, देश के जाने माने आईपीएस हैं, लोग इन्हें जानते हैं, और बिहार की मिट्टी से जो इनका लगाव है, Jehanabad ज़िले में इनका जन्म हुआ और वहाँ से जो लगाव इनका है वो अब तक बरकरार है। और ऐसे ही लोग समाज को आगे ले जाते हैं, समाज में ऐसे जो प्रभुत्व लोग हैं उनका आने वाले दिनों में और जो लोग हैं वो बढ़ चढ़ कर उनका साथ देते हैं और लोगों से उनका जो लगाव बना हुआ है ये कहीं ना कहीं एक अलग छवि को दर्शाता है और इससे हमें सीखना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।